फ्रेंड्स, अगर आप अपने YouTube application की notification को डिलीट करना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, होता क्या है, जब भी हम किसी यूट्यूबर की वीडियो देखते हैं और उसकी वीडियो हमको पसंद आती है तो हम उसके चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं और जब भी वो कोई वीडियो अपलोड करता है तो उसकी notification हमारे पास आती रहती है। तो ऐसे करके हम बहुत सारे चैनल्स को सब्सक्राइब करके रखते हैं तो वो हमारे पास notification आती रहती है और हमारे पास ढेरों notification वहाँ पर इकट्ठा हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि हमको उस notification को कैसे डिलीट करना है। आपको दो तरीके बताऊंगा इस वीडियो में, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपना यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन कर लिया है। अब आपको यहाँ पर ऊपर एक घंटी का बटन मिल रहा होगा, तो आपको सिंपली यहाँ पर घंटी के ऊपर टैप कर देना है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे टैप करता हूँ, हमारे पास जितनी भी notification आई हुई है यहाँ पर सारी शो कर रही है। आप देख सकते हो सारी notification यहाँ पे शो कर रही है। तो अब आपको इनको डिलीट करना है तो कैसे करोगे? आपको कोई भी वीडियो, जैसे मान लीजिए ये टेक्निकल योगी जी का एक वीडियो मान लीजिए मैं ले लेता हूँ, इनकी ये notification आई है मेरे पास। तो मेरे को यहाँ पे थ्री डॉट मिल रहे हैं वीडियो के सामने, तो मैं थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहे हैं, हाइड this notification और नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है turn off all from technical Yogi. Second number वाले का मतलब यह है फ्रेंड्स, अगर मैं सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ से टेक्निकल योगी जब भी कोई वीडियो बनाएंगे और अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करेंगे तो उसका notification मेरे पास नहीं आएगा। और जो फर्स्ट वाला है हाइड this notification, अगर मैं इस पर टैप करता हूँ तो यहाँ से ये notification हट जाएगी। तो चलिए मैं आपको टैप करके दिखा देता हूँ। तो देखिए, मैंने जैसे ही हाइड this notification पे टैप किया, वहाँ से वो वीडियो हट चुकी है। और यहाँ से कोई वीडियो ले लेते हैं, जैसे ये मान लीजिए माई स्मार्ट सपोर्ट चैनल का है, तो इस वीडियो के आगे मैं यहाँ पे टैप करता हूँ और यहाँ पे हाइड this notification पे टैप करता हूँ तो ये notification भी यहाँ पे हट चुकी है। तो जितने भी आपकी notification हो उसी तरह से आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करना है और यहाँ पे हाइड this notification के ऊपर आपको टैप कर देना है। तो वहाँ पे notification जितने भी होगा वो हटते जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपके पास जितने भी notification आए हुए हैं उनको आपको एक एक करके ही डिलीट करना है। डिलीट करना है या फिर हाइड करना एक ही बात है फ्रेंड्स। यहाँ पे हाइड होता है, हाइड का मतलब एक तरह से डिलीट ही हो गया, आपको कहीं पे भी वो शो नहीं करेगा। फिर यहाँ से आप जैसे ही उसको हाइड करोगे वो परमानेंटली यहाँ पे हाइड हो जाएगा या फिर आप बोल सकते हो डिलीट हो जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप एक यूज़र हो, यूट्यूब पर सिर्फ वीडियोस देखते हो, आप यूट्यूब पर वीडियो नहीं बनाते, आपका यूट्यूब पर चैनल नहीं है, तो आपको क्या करना है, एक नया जीमेल आईडी बना लेना है और उस जीमेल आईडी से अपने यूट्यूब एप्लीकेशन में लॉगिन करना है। इससे आपका यूट्यूब नया हो जाएगा, नई जीमेल आईडी से लॉगिन होगा तो वहाँ पर आपको कोई भी notification शो नहीं करेगी। तो इस तरह से भी आप अपने YouTube की notification को हटा सकते हो। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।